अर्जुन बोले, हे क्रिश्ट आप कर्म में सन्यास की और फिर कर्म योगी की प्रसंसा करते हैं इसलिए इन दोनों में से जो एक मेरे लिए भलिभाती निश्चे कल्यान कार साधन हो उसको कहिए श्रिभगवान बूले कर्म सन्यास और कर्म योग ये दोनों ही प्रमकल्यान के करने वाले हैं प्रन्तु उन दोनों में भी कर्म सन्यास से कर्म योग साधन में सुगम होने से स्रिष्ट है हे अर्जुन जो पुरूस ना किसी से देश करता है और ना किसी की आखंचा करता है और कर्म योगी सदा सन्यास से ही समझने योग्या है क्योंकि राग देशाधी दोन से रहित पुरूस सुख प्रवक संसार बंधन से मुक्त हो जाता है उप्र युक्त सन्यास और कर्म योग को मुर्ख लोग प्रिथक प्रिथक फल देने बाले कहते हैं ना कि पंडिचन क्यूकि दोनों में से एक में भी सम्मय प्रकार से इस्थित पुरूस दोनों के फल रूप प्रमात्मा को प्राप्त होता है ज्यान योगी द्वारा जो प्रम धाम प्राप्त किया जाता है कर्म योगी द्वारा भी वही प्राप्त किया जाता है इसलिए जो पुरूस ज्यान योग और कर्म योग को फल रूप में एक देखता है वही अर्थात देखता है प्रंतु हे अर्जुन कर्म योग की बिना सन्यास अर्थात मन इंद्रिय और सरीर द्वारा होने बाले संपुन कर्मों कर्मों में करतापन का त्याग प्राप्थ होना कठीन है और भगवत्त स्वरुप को मनन करने बाला कर्म योगी प्रम ब्रहम प्रमात्मा को सिग्र ही प्र करन बाला है और संपुन प्रान्यों का आत्म रूप प्रमात्मा ही जिसका आत्म है एसा कर्म योगी कर्म करता हुआ भी लिप्त नहीं होता तत्व को जानने बाला संख्योगी तो देखता हुआ सुनता हुआ एसपर्स करता हुआ सुंगता हुआ होजन करता हुआ गमन करता हुआ त्यागता हुआ ग्रहन करता हुआ तथा आखों को खोलता और मूनता हुआ भी सब इंद्रिया अपने अर्थ में ब्रत रही है इस परकार समझ कर निसंदे एसा मानने की मैं कुछ भी नहीं करता हूं जो पुरुस सब कर्मों को प्रमात्वा में अरपन करके और असक्ति को त्याग कर कर्म करता है वह पुरुस जल से कमल के पती की भाती बाप से लिप्त नहीं होता कर्म योगी ममत्व भुधी रहित केव इंद्रिय मन भुधी और शरीर द्वारा भी असक्ति को त्याग कर अंतह करन की सुधी के लिए कर्म करते हैं कर्म योगी कर्म के फल का त् अंतह करन जिसके बस में है एसा संख्यों का अचरन करने बाला पुरुष ना करता हुआ और ना करवाता हुआ ही नवद्वार बाले शरीर रूप घर में सब कर्मों को मन से त्याकर अनन्द पुर्वग सचिता नंद घन प्रमातमा के शुरूप में इस्थित रहता है परमेश्वर मनुस के ना तो करतापन की ना कर्म की और ना कर्म फल के सन्योग की ही रचना करते हैं किन्तु सभा भी बरत रहा है सर्वब्यापी परमेश्वर भी ना किसी के पाप कर्मों को और ना किसी के सुब कर्मों को ही ग्यान करता है किन्तु अज्यान के द्वारा ज्यान ढगा हुआ है उससे सब अज्यानी मनुष मोहित हो रहे हैं परंतु जिनका वह अज्यान प्रमात्मा के तत्व ज्यान द्वारा नश्ट कर दिया गया है उनका वह ज्यान सूर्य की द्रिश्य उस सचिदानंद घर्म प्रमात्मा को प्रक प्रहित होकर अपुन्राबृत को अर्थात प्रमकति को प्राप्त होते हैं विज्यानी जन बिध्या और विनय युक्त ब्रह्मन में तथा गव हाथी कुत्ति और जंडाल में भी समदर्शी ही होते हैं जिनका मन संभावों में इस्थित है उनकी द्वारा इस जीवित अवस् में ही इस्थित है जो पुरुष्प्रिया को प्राप्त होकर हर्शित नहीं हो और अप्रिया को प्राप्त होकर उधीग ना हो वह इस्थिर बुद्धी संसी रहित भ्रम बेता पुरुष्प्रम प्रम प्रम प्रमात्मा में एकी भाव से नित्य इस्थित हैं बाहर की विश प्रम्ब्रम प्रमात्मा के ध्यान रूप योग के अभिन्द भावों से इस्थित पूरुष अच्छे अनन्द का अनुभव करता है जो ये इंद्रिया तथा विशयों के सन्योग से उत्वन होने बाले सब भोग है यदा भी विशय की पूरुषों को सुख रूप भासते है तो भी दुख के ही हेतू है और आदी अंत वाले अर्था अनित्य है इसलिए अर्जुन बुधिमान विवे की पूरुष उन्ग में नहीं रमता जो साधक इस मनुष्य शरीर में शरीर का नास होने से पहले पहले ही कामकुरोद से उत्वन होने बाले बेकुसान करने में समर बाला है वो सच्छा जंदखन प्रम्रम प्रमात्मा के साथ एकी भाव को प्राप्त संक्य योगी सांत प्रम को प्राप्त होता है जिनकी सब पापनश्ट हो गए हैं जिनकी सब संसय ज्यान के द्वारा निवरित हो गए हैं जो संपुन प्राणियों के हीत में रत है और जि सम्क्रोध से रहित जीते हुए चित बाले प्रब्रह्म प्रमात्मा का साथ सातकार की हुए ज्यानी पुरुष के लिए सब और से सांत प्रब्रह्म प्रमात्मा ही परिपुर्ण है बाहर की भीषय भोगों को ना चिंतन करता हुआ बाहर ही निकालकर और नित्रों के द्रिष् जो मुक्ष प्रानाई हुमुनी एक्छा भय और क्रोध से रहित हो गया है वो सदा मुक्त ही है मेरा भग्त मुझको सब यज्य और तफों का भोगने बाला संपुर्ण लोगों के इस्वर का भी इस्वर तथा संपुर्ण भूत प्रान्यों का सुहिर्दे अर्थात त्रहित रयालू और प्रेमी इसा तत्व से जानकर संती को प्राप्त होता है